दोस्तो अगर आपको भी लगता है कि आपका फॉन का जो इस्टोरेज है वो जल्दी फूल हो जाता है आपने अपने फॉन में ना तो ज़्यादा वीडियो डाउनलोड कर रखे हैं और ना ही ज़्यादा अप्लिकेशन आपने इंस्टॉल कर रखे हैं लेकिन उसके आपको अपने फॉन में कर लेनी है ये सेटिंग आपके फॉन में इधर उदर भी हो सकती है सभी फॉन में ये सेटिंग एक ही जगह पर नहीं रहती है इधर उदर ये सेटिंग आपके फॉन में हो सकती है बस इस दो सेटिंग को आपने अपने फॉन में ढूंड लेना है उ दो ये setting आपने अपने phone में कर लेनी है तो सबसे पहले आपको क्या करना है अपने phone की setting में चले जाना है जैसे आप यहाँ पे अपनी phone की setting में जाते हैं तो यहाँ पे आपने एक option search कर लेना है storage करके तो यह option storage वाला आपका कहीं भी हो चकता है आप यहाँ देख सकते हैं किसी phone में यहाँ पे भी रहता है जैसे मेरे phone में यह storage वाला option यहाँ पे available नहीं है लेकिन कई सारे phone ऐसे होंगे कि उनमें storage वाला जो option है वो यहाँ पे भी front में ही दिख जाता है लेकिन अगर आपको अपने phone में storage वाला option नहीं मिल रहा है आपको दिखाई देने लग जाएगा तो यहाँ पे storage वाली option पे इसके बाद आपने click कर लेना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा storage वाला जो phone है वो about phone के अंदर छुपा हुआ है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा यह storage वाला option यहाँ पे दुपा हुआ है तो इस तरह से सबसे पहले तो आपको storageवाला option अपने phone में धूट लेना है वो आगे पीछे यहां-्वहां कहीं हो असकता है आपके phone में बस आपको इस option को धूटना है तो इसके बाद आपको storage वाले option पर click कर लेना है जैसे ही आप यहाँ पे storage वाले option पे click करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको साफ साफ दिखाई देने लगता है कि कितना आपका phone का storage है जैसे 128 GB की मेरे phone की capacity है और only 23 GB के आजपास मेरे phone में अभी बचा हुआ है आप यहाँ पे एक बार इसे note कर सकते हैं कि 23 GB अभी only मेरे phone में ब बढ़ाने वाला हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग-अलग type के आपके option यहाँ पे दिखाई पढ़ हैं कि जो apps और data है उनमें कितना GB आपका लगा हुआ है 38 GB जैसे आपका app और data में लगा हुआ है लेकिन मैंने उतने ज्यादा भी apps इसमें download या install नहीं कर रखे ह लेकिन इतना ज्यादा इसमें लगा हुआ है इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं वीडियो में भी काफी ज्यादा GB मेरा लगा हुआ है 34 GB के आसपास मेरा वीडियो में लगा हुआ है मैंने कोई भी ज्यादा वीडियो मेरे फॉन में available नहीं है बस एका दुका दो लेकिन यह फाल तुम्हें पता नहीं यहां कहां से इतना GB के मेरे फॉन में वीडियो जा चुके हैं और भी कई चारी चीज़े हैं यहां पे आप देख सकते हैं सिस्टम फाइल अलग अलग टैप के यहां पे आपका स्टोरेज किस में कितना बटा हुआ है यह दिखा रहा ह तो सबसे पहले तो आपको यहां पे यह देखना है कि कहां आपका स्टोरेज जादा किस चीज ने खाया हुआ है इसके बाद यहां पे आप देख सकते हैं cleaner वाले ऑप्शन पर जैसी ही हम यहां पे क्लिक करते हैं तो यहां पे अभी यह हमारी जो स्टोरेज है वो किलीन कर तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं cleaner वाले option पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो important चीज है वो है catchy file जो की हमारे phone में 2.5 GB के आतपास है अभी catchy files होती क्या है जो भी आप video या कोई भी application आप download करते हैं या install करते हैं तो उसी की साथ उसकी duplicate video या duplicate file भी बनके तयार होताती है यह वही catchy file है इनका आपकी original file से कोई भी लेना देना नहीं होता है तो यह catchy file को आपने delete करना है clean करना है अपने phone से और इनको अगर आप delete करते है तो आपका जो original video है या original application है उस पे कोई भी effect नहीं पढ़ने वाला है बस इन catchy file को आपने यहाँ पे delete करना है तो मेरे mobile में तो यह option कुछ इस तरह से था यहाँ पर नीची की तरफ अगर मैंने scroll किया तो यहाँ पे cleaner वाले option पे click करके मैं catchy file वाला delete या clean करने वाला option मुझे दिखाई दे रहा है लेकिन आपके mobile में यह option यहाँ पे भी दिखाई दे सकता है front में भी दिखाई दे सकता है बस catchy file वाले option को आपने ढूंड लेना है और उस catchy file वाले option को आपने clean कर देना है तो इसके अलावा आप देख सकते हैं obsolete file को भी आपने delete कर देना है लेकिन यहाँ आप आप देख सकते हैं यह package वाला जो फाइल है वो आपको समझ में नहीं आ रहा होगा यह क्या работает, तो इसे तो फिलाल आपने ऐसे ही रहने देना है तो फिलाल तो अभी तो आपने हम स्फिर्ति शहिं क burial है, यहाँ पर memory भी आपने इसमें देलिट करनी है कि मतलब जो आपने application install की है उसके अंदर कुछ extra चीज़े भी रह जाती है इससे आपकी जो applications है उस पे कोई भी effect नहीं पढ़ने वाला है सबसे पहले तो आपने ये चीज इसमें clean कर देनी है मेरे phone में only 2.6 GB के आसपाद catchy files है लेकिन हो सकता है आपके phone में 10 GB, 15 GB, 20 GB के आसपाद भी catchy file हो तो आपने सबसे पहले तो catchy file को इसमें clean कर देना है और इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं back अगर आप थोड़ा सा करते हैं तो यहाँ पे इसके बाद आपने अपने phone के file manager के अंदर से ले जाना है और यहाँ पे आपको अलग-अलग images, videos वाले option दिखाई देने लगेंगे तो यहाँ पे application वाले option पे आपने click करना है और सभी इन applications को आपने select all करके delete कर देना है इन जो यह application installed है आपके phone में उनसे कुछ लेना देना नहीं है अगर आप इन्हें delete करते हैं तो भी जो आपके phone में applications install है उस पे कोई भी effect नहीं पढ़ने वाला है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे हमने यह 40 item इसमें select कर रखे हैं और इसे आपने delete कर देना है delete वाले option पे अगर आप click करते हैं तो सभी apks file अभी आपकी इसमें delete हो चुकी है लेकिन जो मेरे phone में जितनी भी application है उनमें कोई भी effect इससे नहीं पढ़ा है तो इसके बाद अगर हम दुबारा से storage वाले option पे click करते हैं तो जो मेरा storage इससे पहले था 23 GB के आसपास था अभी ये बढ़के 25-26 GB के आसपास हो चुका है अभी ये अच्छी तरह से refresh भी नहीं हुआ है अगर आप अपने phone को switch off करते हैं तो उसके बाद ये काफी अच्छी तरह से refresh हो जाएगा और जितना भी आपने cache file या APK file clean किया है वो भी storage आपका इसमें कम हो जाएगा और बीज बीज में आपको अपनी cache file अपने mobile से जरूर clean करनी चाहिए उससे जो आपका काफी ज़्यादा storage है वो clean बीज बीज में होता रहेगा और आपका जो phone है वो storage उसका full होने के चांसे काफी कम हो जाते हैं कितनी भी आप उसके बाद app install करते रहेंगे तो आपका उसके बाद भी storage full नहीं होगा तो दोस्तो इस तरह से भी अपने phone के storage को full होने से बचा सकते हैं थन्यवाद